डिक्टेशन स्टार्ट हो गई तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। प्रकरण के अवलोकन से यह भी स्पष्ट है कि प्रकरण के अन्य आरोपी के विरुद्ध उक्त दिनांक को प्रकरण के अन्य है विराम निर्णय घोषित कर उसे आरोपित अपराध में दोषमुक्त किया जा चुका है। आरोपी के विरुद्ध धारा तीन सौ तिरसठ एवं तीन सौ छियासठ भारतीय दंड संहिता के अपराध का आरोप है तथा उक्त आरोपी प्रकरण का मुख्य आरोपी नहीं है विराम। प्रकरण अभी पुनः अभियोजन साक्ष्य के प्रक्रम चौदह पर नियत है विराम। प्रकरण के निराकरण में समय लगने की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है विराम। आरोपी उक्त दिनांक से न्यायिक निरोध में है विराम। आवेदक की ओर से अपनी अनुपस्थिति के संबंध में आवेदन पत्र में वर्णित कारण मजदूरी हेतु बाहर जाना और कोरोना काल होने से अपने अधिवक्ता से संपर्क नहीं हो पाना स्वाभाविक प्रतीत होता है विराम। जमानत आवेदन के समर्थन में प्रस्तुत दस्तावेजों के अवलोकन से वर्तमान में आरोपी की पत्नी बीमार है, जिसका अस्पताल में उपचार जारी है और परिवार में उसकी देखरेख करने वाला कोई सक्षम सदस्य नहीं है विराम। यह पुनरीक्षणकर्ता याचिका इस आधार पर प्रस्तुत की गई है कि परिवादी व अन्य अभियुक्तगण के विरुद्ध भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ बीस, चार सौ पैंसठ के अधीन अभियोग पत्र प्रस्तुत किया था कि उक्त ग्राम में स्थित उसके आधिपत्य की साठ बीघा भूमि है जो उसके पति के आधिपत्य की रही है।
जिनका उक्त दिनांक को देहांत हो चुका है। विराम। अभियुक्तगण ने षड्यंत्र पूर्वक उक्त दिनांक को फर्जी वसीयतनामा अपने नाम तैयार करवाकर भूमियों को अपने नाम करा लिया है, जबकि उसके पति द्वारा उक्त दिनांक को उसके नाम रजिस्टर्ड विक्रय पत्र किया था, जिस पर हस्ताक्षर व निशानी अंगूठा मौजूद है, जो वसीयतनामे पर किए गए निशानी अंगूठे से भिन्न है। विराम। प्रस्तुत पुनरीक्षण इस आधार पर प्रस्तुत की है कि विचारण न्यायालय द्वारा पारित आदेश उक्त दिनांक विधि एवं तथ्यों के विपरीत होने से निरस्ती योग्य है। विराम। नोटरी व्यवसाय में नोटरी को उसके द्वारा नोटरीकृत कार्य कराने वाले व्यक्ति की व्यक्तिगत पहचान या संबंध नहीं रहते हैं। साक्षियों के द्वारा पहचान करने एवं आवश्यक दस्तावेजों के आधार पर ही पहचान सुनिश्चित करनी होती है। विराम। कथित वसीयतनामा उक्त दिनांक को पक्ष में निष्पादित व एक ओब्लिक दो संपादित कराया था, जिस पर साक्षियों ने अपने हस्ताक्षर किए व वसीयतकर्ता ने अस्सी वर्षीय वृद्ध होने से उस पर अपना निशानी अंगूठा लगाया था। पुनरीक्षणकर्ता द्वारा कोई आपराधिक कार्य नहीं किया गया है जो भारतीय दंड संहिता चार सौ बीस, चार सौ पैंसठ के अधीन परिभाषित दंडनीय अपराध हो अथवा दोषी होना प्रथम दृष्टया प्रमाणित हो। विराम। पैरा। अधीनस्थ न्यायालय द्वारा आरोप को जो आधार बताया गया है, जबकि वसीयतनामा बावन वर्ष पश्चात अस्सी वर्ष की आयु में किया गया है, ऐसी स्थिति में उसकी वृद्ध अवस्था, उम्र, स्वास्थ्य एवं अन्य कारणों से।
निशानी, अंगूठा एवं हस्ताक्षरों में अंतर आना स्वाभाविक है विराम। हस्तलेख विशेषज्ञ न्यायालय में नहीं है जिसके लिखे पर विश्वास किया जा सके, किंतु उक्त तथ्यों पर विचार न्यायालय ने ध्यान न देकर गंभीर भूल की है विराम। पुनरीक्षणकर्ता का तर्क है कि वह नोटरी का व्यवसाय करती है। वह अभिभाषक मध्य प्रदेश के सदस्य तथा मध्य प्रदेश राज्य उपभोक्ता विवाद प्रतितोषण फोरम की सदर सदस्य होकर प्रतिष्ठित एवं सम्माननीय पदों पर है विराम। ऐसी दशा में पुनरीक्षणकर्ता द्वारा भारतीय दंड संहिता की धारा 420, 465 के अधीन अपराध किया जाना प्रथम दृष्टया प्रमाणित चौदह ओब्लिक एक नहीं होता है। अतः निगरानी स्वीकार कर प्रश्नांकित आदेश निरस्त किए जाने की प्रार्थना की गई है विराम। उपरोक्त विधि व तथ्यों तथा आज्ञापक प्रावधान को दृष्टिगत रखते हुए विराम अधीनस्थ न्यायालय द्वारा पारित आदेश उक्त दिनांक में शुद्धता, वैधता, औचित्य का अभाव होना पाए जाने से प्रश्नांकित आदेश में विधिक त्रुटि दर्शित होने से उक्त आदेश हस्तक्षेप किए जाने योग्य पाया जाता है विराम। परिणामतः पुनरीक्षणकर्ता की ओर से प्रस्तुत याचिका उसके संबंध में स्वीकार की जाकर अधीनस्थ न्यायालय द्वारा पारित आदेश उक्त दिनांक को पुनरीक्षणकर्ता को आरोपी बनाए जाने की सीमा तक अपास्त किया जाता है विराम समाप्त। दोस्तों इसमें एक चीज़ देखेंगे, एक तो है प्रथम दृष्टया जो साथ आएगा, ठीक है, एक है मध्य प्रदेश जो साथ आएगा, इसमें थोड़ा सा अलग किया हुआ है, ठीक है, साथ आएगा। एक है सम्मानीय, देखो मैं जूम करता हूँ, यहाँ देखेंगे इसमें ये गलत टाइप है, इसमें आएगा सम्माननीय, इसमें एक न और आएगा बीच में, ठीक है, पूरा आएगा। ये सम्मानीय जैसा बोला जाता है वैसा लिखा नहीं जाता, सम्माननीय ऐसा होगा, ठीक है, बस यही इसमें गलतियाँ थी, ठीक है, तो ये सही कर लीजिएगा आप। Thank you.